आप सभी दोस्तों का स्वागत है आपके YouTube channel study online channel में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें और लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन की को प्रेस कर दें ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। वीडियो को शुरू करते हैं। ये है डाइस का भाग दो। दोस्तों, इसके पहले हमने डाइस का भाग एक बना चुके हैं जिसमें हमने बहुत ही बेसिक तरीके से सारे पॉइंटों को कवर किया है। अगर आपने उसे नहीं देखा तो पहले उसको देखिएगा और फिर इस वाले भाग को देखिएगा। इसमें हम बहुत ही ज़रूरी MCQ को डिस्कस करेंगे और ओपन डाइस के भी क्वेश्चन को करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, नीचे दिए गए पासे में काले रंग के विपरीत कौन सा रंग होगा? ऑप्शन देखिए, हरा, नीला, पीला, सफ़ेद। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। हमें सबसे पहले पता है कि दोनों पासे हैं और उनमें उभयनिष्ठ कौन सा एक अंक देखना है। तो यहाँ देखिए सफ़ेद है, यहाँ पे भी सफ़ेद है, यानी कि वाइट है तो वाइट के नीचे हमने वाइट लिख दिया। उसके बाद क्लॉकवाइज गए तो क्या है, ब्लू है और ग्रीन है। यहाँ पे क्लॉकवाइज गए तो येलो है और ब्लैक है। उसने हमें ब्लैक के विपरीत पूछा तो हम बता देंगे कि क्या आंसर होगा, ग्रीन, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट होगा। अगर दोस्तों वाइट के पीछे पूछता तो हम कभी नहीं बता सकते, इस चीज़ को ध्यान रखना। अगर यहाँ पे अंकों की बात होती, जैसे मान लीजिए एक होता, एक होता, यहाँ दो होता, यहाँ पाँच होता, यहाँ तीन होता, यहाँ चार होता। अगर अंक की बात होती तो हमें पता है कि एक से लेके छः तक जो अंक हैं वो निर्धारित होते हैं, वो सीमित होते हैं, तो एक के विपरीत छः है। लेकिन रंग जो है वो कुछ भी हो सकता है, इसलिए हम इसको डिसाइड नहीं कर सकते कि वाइट के पीछे क्या होगा। उम्मीद है दोस्तों आप ये चीज़ समझ गए होंगे। अगर दोस्तों आपने इसका पहला भाग नहीं देखा तो उसको ज़रूर देखिएगा, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रंग हरे के विपरीत होगा? ऑप्शन देखिए, जामुनी, नीला, बैगनी और नारंगी। अब देखिए दोस्तों, इन्हीं डाइस में से हमें बताना है कि हरे के विपरीत रंग कौन सा है। आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम हरा लिख देते हैं जिसके विपरीत पूछा है। आइए देखते हैं कि हरे के निकटवर्ती कौन कौन सा रंग आया है, यानी कि हरा जब भी आया है तो उनके निकटवर्ती कौन कौन सा रंग है। तो यहाँ देखिए पासे नंबर तीन में कि हरा आया है तो उसके निकटवर्ती कौन सा रंग है, देखिए लाल है और नीला है। यहाँ हमें इतनी बात समझ में आ गई। उसके बाद पासे नंबर चार में हमने देखा कि जब हरा आया है तो कौन सा रंग आया है, जामुनी आया है और आपका बैगनी आया है। यानी कि हमारे कितने कलर हो गए, ये चार कलर हो गए जब हरा आया है, और ख़ुद हरा भी एक कलर है, यानी कि एक रंग हमेशा जब हरा नहीं आया है तो वो नहीं आया है, यानी कि वो कौन सा बचा शेष, नारंगी बचा, और वही हमारा आंसर होगा दोस्तों नारंगी। क्योंकि जब जब नारंगी आया है तो देखिए हरा नहीं आया है, और जब हरा आया है तो नारंगी नहीं आया है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका राइट होगा। उम्मीद है दोस्तों आप समझ गए होंगे। इस नियम को कहते हैं निकटवर्ती सतहों का नियम। अब देखिए इसको एक सेकंड में भी आप कर सकते थे, जैसे कि पासा नंबर एक और पासा नंबर चार में देखिए इनमें क्या उभयनिष्ठ है, इनमें दो अंक उभयनिष्ठ हैं।
जैसे कि बैगनी और जामुनी। देखिए पासा नंबर एक में बैगनी जामुनी उभयनिष्ठ है, पासा नंबर चार में भी बैगनी जामुनी उभयनिष्ठ है। तो शेष बचा बचा जो रंग है वो एक दूसरे के विपरीत होता है, यानी कि हरे के विपरीत क्या होगा, नारंगी। तो आपने इससे भी निकाल सकते हैं और इससे तो दो सेकंड में निकाल लिया आपने, तो आपको जो अच्छा लगे। देखिए दोस्तों ये जो नियम कहलाता है ये उभयनिष्ठ का नियम कहलाता है और ये वाला निकटवर्ती सतहों का नियम। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आप इसका पहला भाग ज़रूर देखें अगर आपने नहीं देखा तो। इसमें हमने पहले भाग में हमने पासे के पूरे टाइप को बताया कि किस किस टाइप से हम पासे को निकाल सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा रंग पीले के विपरीत होगा? ऑप्शन देखिए लाल, नीला, बैगनी और गुलाबी। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हम उभयनिष्ठ का नियम भी लगा सकते हैं। कब? जब दो अंक दोनों किसी की भी दो पासे में उभयनिष्ठ हो। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको कोई ऐसा रंग जो है वो उभयनिष्ठ नहीं दिखेगा, यानी कि हमें निकटवर्ती सतहों का नियम लगाना है। आप डायरेक्ट भी लगा सकते हैं इसको। तो चलिए हम लिख लेते हैं सबसे पहले पीला जिसके विपरीत पूछा है, तो हम पीले के निकटवर्ती देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए नीला है और नारंगी है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे सीधा कि निकटवर्ती में कौन सा आया है, एक नीला आया है और दूसरा आया है नारंगी। अब सेकंड में देखते हैं, देखिए नारंगी आया है गुलाबी, तो नारंगी तो हमने लिख लिया है, तो हमें कौन सा लिखना पड़ेगा, गुलाबी लिखना है। अब देखिए थर्ड में देखते हैं पीले के साथ कौन सा आया है, लाल आया है और नीला आया है। नीला हमने लिख लिया, यानी कि लाल भी इसके निकटवर्ती है। अब देखिए फोर्थ में क्या है, गुलाबी और पीला, सॉरी पीले के विपरीत में गुलाबी और लाल, तो यहाँ पे गुलाबी हमने लिख लिया, लाल भी लिख लिया। अब देखिए डाइस में टोटल छः ही कलर होंगे क्योंकि छः ही सतहें होती हैं। तो अब देखिए चार तो ये हो गई, पांचवी ये हो गई, बचा कौन सा? जब जब पीला आया है तब तब देखिए क्या नहीं आया है, बैगनी नहीं आया है, और वही हमको ऑप्शन में दिया है। देखिए लाल तो हो नहीं सकता क्योंकि लाल तो इसके निकटवर्ती है, नीला हो नहीं सकता, नीला भी निकटवर्ती है, गुलाबी भी निकटवर्ती है, तो विपरीत कहाँ से होगा? तो विपरीत में होगा केवल बैगनी। उम्मीद है दोस्तों आप समझ गए होंगे, आपका सी ऑप्शन नंबर जो होगा वो राइट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, त्रिभुज के विपरीत सतह पर कौन सा चिन्ह होगा? ऑप्शन देखिए ये वृत्त है, स्टार है, प्लस है और एरो का निशान है। तो चलिए दोस्तों इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले दोनों डाइस आपको दिख रहे होंगे, तो इनमें उभयनिष्ठ क्या है, तो इनमें उभयनिष्ठ है प्लस, तो हमने प्लस के नीचे प्लस लिख दिया। अब क्लॉकवाइज गए तो आपका आ गया त्रिभुज और ये आ गया आपका आयत। अब देखिए यहाँ से जब आप क्लॉकवाइज जाएंगे तो ये आ जाएगा आपका स्टार और ये आ जाएगा वृत्त, और त्रिभुज के विपरीत पूछा है तो वो स्टार होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका राइट होगा। अगर प्लस के विपरीत पूछता तो इनमें से कोई नहीं होता दोस्तों, आप बता ही नहीं सकते रहे। और वृत्त के विपरीत में क्या होगा, आयत होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए पासे में कौन सा विकल्प इसका सही होगा वह तीन के विपरीत में कौन सा अंक होगा। अब देखिए दोस्तों ये डाइस दिया है, आइए इसके ऑप्शन देखते हैं। तो ये रहे ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। कुछ नहीं करना है, हमें इन डाइस को सॉल्व करना है और बताना है कि इन विकल्पों में से कौन सा इसका खुला डाइस होगा और तीन के विपरीत क्या आएगा। तो चलिए देखिए पासा नंबर दो और तीन को अगर हम लेते हैं तो इनमें उभयनिष्ठ क्या दिख रहा है हमें, तीन दिख रहा है, तो हमने तीन के नीचे तीन लिख दिया। अब क्लॉकवाइज जब हम घुमाए तो यहाँ पे क्या आया, पाँच और एक, और यहाँ पे तीन से घुमाए तो क्या आया, चार और दो। तो हमें पता चल गया कौन सा अंक है जो नहीं है, तो वो छः है, यानी कि तीन के विपरीत में छः होगा। अब देखिए हम देखते हैं तो देखिए तीन के विपरीत में छः है, यहाँ बिल्कुल है हाँ। और देखिए पाँच के विपरीत में चार है, पाँच के विपरीत में तीन है, यानी कि ऑप्शन नंबर एक तो हो ही नहीं सकता। अब यहाँ पे देखिए पाँच के विपरीत में चार है, लेकिन तीन के विपरीत में छः नहीं है, तीन के विपरीत में एक है, तो ये भी नहीं हो सकता। यहाँ देखिए आपको दो के विपरीत में पाँच है, यानी कि दो के विपरीत में यहाँ एक है, ये भी नहीं हो सकता, तो यही राइट आंसर होगा। क्योंकि देखिए यहाँ पे तीन के विपरीत में हमारा छः आया, चार के विपरीत में पाँच और एक के विपरीत में आप देख रहे हैं कि दो है। यहाँ पे भी देखिए एक के विपरीत में दो, पाँच के विपरीत में चार और तीन के विपरीत में छः होगा। इसलिए इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी विकल्प हमारा सही होगा। उम्मीद है दोस्तों आप ये चीज़ समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए खुले पासे का निम्न विकल्पों में से कौन सा बंद स्वरूप होगा। यानी कि ये जो एक ओपन डाइस दिया है, हमको बताना है कि कौन सा बंद स्वरूप होगा। आइए विकल्प देखते हैं। तो ये रहे विकल्प आपके सामने, तो इन्हीं में से हमें बताना है कि इसका जो है, इस खुले डाइस का इनमें से बंद स्वरूप कौन सा होगा। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम देखते हैं कि यहाँ पे एफ आया है, तो एफ के निकटवर्ती क्या है, बी और ई। तो देखिए एफ के विपरीत है बी, यहाँ तो निकटवर्ती हो गया, यानी कि ए, ये ए ऑप्शन नंबर ए तो हमारा हो ही नहीं सकता। अब देखिए यहाँ पे एफ आया है, एफ के विपरीत है बी, तो देखिए एफ के विपरीत बी है, बिल्कुल सही है, यहाँ दिख नहीं रहा है। अब देखिए ई के निकटवर्ती क्या है, डी है। हम देखते हैं कि ई के जो विपरीत है सी है, बिल्कुल सही, ई आया है तो सी नहीं दिख रहा है। अब देखिए डी को देखते हैं तो डी के विपरीत में क्या है, ए है, और बिल्कुल सही है कि जब डी आया है तो ए नहीं दिख रहा है, यानी कि बी हमारा राइट ऑप्शन होगा। देखिए दोस्तों यही हमारा सही होगा। आगे भी आप चेक कर सकते हैं, जैसे कि आप ई को देखते हैं तो ई के विपरीत में है सी, यहाँ पे देखिए ये ई के विपरीत में है सी, लेकिन यहाँ पे ई के बिल्कुल निकटवर्ती हो गया, यानी कि ये तो हो नहीं सकता। उसी प्रकार से देखिए ए के विपरीत में है डी, यहाँ देखिए ये ए के विपरीत में हमें दिया है डी, लेकिन यहाँ पे डी जो है वो ए के साथ निकटवर्ती हो गया, इसलिए ये भी नहीं हो सकता। केवल बी की कंडीशन जो है पूरी सेटिस्फाई होती है, क्योंकि देखिए एफ आया है तो बी नहीं आया है क्योंकि बी विपरीत है। उसी प्रकार से ई आया है तो सी नहीं आया है क्योंकि ई के विपरीत में सी दिया है। उसी प्रकार से देखिए डी आया है तो ए नहीं आया है क्योंकि इसके विपरीत है ए, इसलिए राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। दोस्तों खुले डाइस भी बिल्कुल ईजी होते हैं, इसी टाइप से हमें करना रहता है होता कुछ नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक, और जो भी दोस्त वीडियो को पहली बार देख रहे हो, चैनल पे नए हो, वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा मानक पासा यानी कि स्टैंडर्ड डाइस नहीं है। ऑप्शन देखिए आपके सामने है ए, बी, सी और डी। तो देखिए दोस्तों इसके लिए आपको डेफिनेशन पता होना चाहिए कि मानक पासा किसे कहते हैं और सामान्य पासा किसे कहते हैं। अगर आपने भाग एक नहीं देखा तो हो सकता है आपसे ये प्रश्न ना बने, और जिसने देखा उसने तो आंसर दे भी दिया होगा। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी। ये देखिए ये एक सामान्य पासा है, क्योंकि सामान्य पासे के निकटवर्ती कोई भी दो सतहों का योग क्या होता है, सात होता है। तो यहाँ पे क्या है, छः और एक सात है। बाकी सभी देखिए दोस्तों ये भी मानक है, ये भी मानक है, ये भी मानक है, और उसने हमें पूछा है कि कौन सा मानक पासा नहीं है, स्टैंडर्ड डाइस नहीं है, तो इसलिए राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दो बिंदु वाले फलक के सामने वाले फलक पर कितने बिंदु हैं, यानी कि दो के विपरीत हमको बताना है कि कौन सा है। ऑप्शन देखिए एक, पाँच, चार और छः। देखिए एसएससी में पूछा गया क्वेश्चन है, आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं क्या उभयनिष्ठ हमारा नियम लगता है। तो हाँ उभयनिष्ठ नियम लगता है, लेकिन हमें दो का पता नहीं चलेगा। देखिए डाइस नंबर दो और डाइस नंबर चार में दो अंक उभयनिष्ठ है, कौन कौन से, छः और चार उभयनिष्ठ हैं। यहाँ पे भी छः और चार उभयनिष्ठ हो गया, तो एक के विपरीत में हमको पता चल गया कि पाँच होगा, यानी कि एक के विपरीत में पाँच होगा ये पता चल गया, लेकिन हमको दो के विपरीत पूछा है। तो हम अब ऐसे डाइस लेंगे जिनमें एक अंक उभयनिष्ठ हो। तो देखिए डाइस नंबर एक और डाइस नंबर दो में क्या उभयनिष्ठ है, पाँच उभयनिष्ठ है, तो हम पाँच के नीचे पाँच लिख दिए। ये देखिए पाँच यहाँ भी, पाँच यहाँ भी। अब क्लॉकवाइज चलना है तो यहाँ पे भी क्लॉकवाइज चलना है, तो क्या आ रहा है, तीन और दो आ रहा है, हमने लिख दिया। यहाँ पे क्या आ रहा है, क्लॉकवाइज जाने पे चार और छः आ रहा है। अब देखिए कौन सा अंक है जो नहीं दिखा, एक हमें नहीं दिखा, यानी कि पाँच के विपरीत एक होगा, वो तो हमने पहले ही निकाल लिया था। तो देखिए यहाँ से भी वही आया। हमें पूछा है कि दो के विपरीत कौन सा होगा, तो दो के विपरीत देखिए छः होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर चौथा हमारा राइट होगा। उम्मीद है दोस्तों आप ये चीज़ समझ गए होंगे।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।